नमस्कार मित्रों मैं हूँ आपके साथ असोग वर्मा आप देख रहे हैं टीवी 20 नुज़ पर फटा फट खबरें बने रहे हैं हमारे साथ पदरामपूर जनपत की उत्रावला विधानसवा 36 सपाखे टिकट पर दो बाहर चुनाव जित कर विधानसवा पहुंचने वाले दवंग विधायक आरिफ अनवर हास्मी द्वारा अवैद रूप से अरजित की गई करोणों की चल अचल संपत का जब तिकरन जिला अधिकार् प्रूप से इजि आसमी डिक्जी कालेज, निस्नल महाविद याले रहरा, मौडर्न इंटर कालेज सादुल्लाह नगर, दारुल अलुम अलहे सुन्नत सादुल्लाह नगर, सोसाइटी वालिका विकास सिवा संस्तान सादुल्लाह नगर सामिल है। इसके अलावा चार बड़ी काड़ियां जिनके कीमत लगबग 65 लाग रुपए बताया गया है, उनकी भी कुर्की परसासन द्वारा कर लिया गया है, कुर्की कई कुल 6.1 हेक्टरिय जमीन तथा चल अजल संपतियां जिन में चार बड़ी काड़ियां भी सामिल है, का अनु एक्ट साइद कुल 22 आप राधिक मुकद में तरच है, एसपी हमेंद कुटियाल ने बताया कि उनके द्वारा अवैद रुप से अरजित की गई करीब 50 क्रोन की चल अचल संपत को कूर कर लिया गया है, इसके आगे भी उनके खिलाफ अने मावलों को लेकर कठोर कारवाई क किया जाएगा, क्या कुछ कहा है, इसपी बदरावपूर ने आपको सुनवाते हैं, 2020 से कुल पूर्व के 15 अप्रादिक अभ्योग हैं, 2020 से कुल 7 अप्रादिक अभ्योग हैं, इसी बार शिनकी 51 A हिस्ट्री शीट खोली गई है, और इसके अलावा गैंक्स्टर आक्ट में 156 बटा 20 मुकर्मा संख्या में एक यूपी गैंक्स्टर जीरियम में इनका की गई थी, उसमें जो प्रमुख भूमी जो कोड़ हुई है आज हो है, एजी हाश्मे डिगरी कॉलेज, नेशनल माहविजिया लाय रहरा, नेशनल संक्यक मॉडल इंटर कॉलेज, एजी हाश्मे इंटर कॉलेज, सादूला नगर, दार उलूम आहले सुननत, सादूला नग इसके अत्रिक करीब चार बड़ी गाडियां जो है, जिसकी कीमत 65 लाग से उपर है, उनकी कुड़की हुई है और बहुत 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 जादा इनकी जो लाइंड है, उसकी कुड़की हुई है, इस प्रकार से कुल करीब 50 करोण की भूमी है, जो संपत्री से वाज कुड़ की गई और जो इनके द्वारा जो अवैर द्रूप से अरजित के यही संपत्री का एक आंचिक हिस्सा है, और हम लोग और भी इसमें आगी कारवाई करेंगे, मजबूत कारवाई करेंगे, अभी भी ये जेल में निरुद हैं, और ऐसे व्यक्तिव खिलाफ और कठोर कारवा तो में सैक्लो कारकृता हापड जनपत की कड्मक्तिस्वर सही तीरों टोल पलाजा पर सनी वार को 11.45 पर टोल फ्री कराने के लिए पहुंचे, आपको बता दें कि 12 बज़े टोल को भी फ्री करा दिया गया, इसके बाद सभी वागियों नेता सासन कुछ स्योग देने की अन बहादर गड़ प्रभारी राजीव कुमार बालियान की टीम ने सभी भागियों नेताओं को रोक टोल फ्री रहने का विस्वास दिलाया, इसके बाद सभी कारकृताओं ने धरना देखकर बैठे रहे, हाला कि गंटे टोल बंद रखने के बाद हापूर एसपी की द्वारा समझाते हुए जहां एडियम आपूर तैसिलदार सुरिंद्यादों की मौचुद्की में दिनियस खिणा ने सभी कारकृताओं की सहमति से धरना समाप किया, क्या कुछ का है, इस बाद किसान नेता ने आपको सुनवाते हैं जो किसान विरोधी बिल हैं, जो किर्शी कानून बताए गए हैं, इनके विरोध में हमारा दिल्ली बोर्डर घेरो अंदोलन चल रहा है उसी के तहट हमारे जो 40 किसान पिर्ती निधी हैं, संक्ठनों के नेता हैं, उन्होंने उनीगी ये रननीती थी कि इन दिलों में आंदोलन की अलग-अलग उप्रेखा बनाते हुए, एक रोज पहले सड़क्याम का प्रोग्राम हुआ था, आज पोलफरी का प्रोग्राम का चोहदे तारीक में पूरे देश के चिला कलक्टेजों को भीरकर वहाँ ब्रदरसन करने का प्रोग्राम है आगे की भी जोरण की भी होगी, वो हाई कमानी तेह करेगी, हमारे चालिस पिर्दी निधी उसमें हैं, जिनकी अग्वाइल माननी है हमारे राष्टे प्रोग्ता राकेश्टि कैजी, और किसान यूनिन के लिए, खास्तोर से उत्तर प्रदेश के लिए, ये भी बहुत पर उन्होंने विश्वास व्यक्त किया है और उनकी अगवाई में आंदोलन को आगे बढ़ाने का कारियर कर रहे हैं। ध्यान रखा गया। उनकी संख्या में पुलिस बलमवजूद था ताकि रैली को आगे ना चाने दिया जाए। लेकिन उसके बावसुद भी समझवादी पार्टी की कारकास को राष्ट्पत के नाम गयापन साओकर आपने कारयाले वापस चले गए। आपको होता दे हैं कि समझवादी पार्टी के कारकारता आजक्रिसी कानून के बिरोद में बायक रैली के द्वारा जिल्ला कारयाले हापुर से अच्छे जा निजामपूर नया गाओं कमालपूर होते हुए इसरेली का समापन आलमपूर मी होना था। लेकिन पुलिस ने सफाकारकरताओं के साथ कड़ी मसकत करते हुए उन्हें तहसिल चुराय पर ही रोक दिया और सफाकारकरताओं ने अपनी मांग को सरकार तक पहुचाने के लिए एक ग्यापन राश्टपत के नाम शौपा। अपनी बात को, किसानों की बात को, गरीवों की बात को कहने का यह बिलकुल जो अधिकार था इस भारत में, यह बिलकुल चिन रिये, हमारी आवाज को दबा रही है, हमारी मोटसाइकल यात्रा थी आज, उच में, यहां हम ओपीस पर इखटे हुए, यहां से मोटसाइकल ल लेकिन हमारी जो आज की यात्रा दी यहां से अचेजा, अचेजा से निजामपूर, निजामपूर से कावई, कावई से नया गाम, नया गाम से कमालपूर और इसका समापन था अलंपूर में. जो आज इन्होंने यहां तेसील चोराई पर चोधी चर्ण सिंची की पिति मापर रोग दी गई, और आगे नहीं जाने दिया, और इससे पहले भी हमने एक दो बार रेगुलर चल लिए साथ तारीक से, लेकिन कहीं मुकदमे भी होगे, आज इन्होंने बिलकुल भी हमें आग अंदेकर और अपनी बात को आगे सरकार तक पहुंचाने के प्रयास किया है, और यह योगी मोधी सरकार कितनी बातों को द्धान में रखते हैं, और इस अंदाता की बात को कितना सुनते हैं, इन्हें जो हमारे इस देश के अंदाता हैं, इन्होंने ही खुर्शी पे बैठा सबकों पर रहेंगे जब तक समाजवादी पार्टी के राश्टी अध्यक्टी आदेश निर्देश पर पूरी तरह से ये काम चलता रहेगा इसी कड़ी में हम लोग साइकल यात्रा निकाल ले थे और साइकल यात्रा में हम लोग जाते किसानों को सेवा बाउ के लिए लेकिन क्योंके इस उत्तरफदेश सरकार ने पुलिस से गुंडा कर दी पूरी तरह से समाजवादी पाइटी बे लाठी डंडे धका मुक्की और पूरी तरह से बैरिकेटिंग डाल कर हमको एक तरह से बंदिक बना लिया और विपक्स का जो काम है उसको करने में बिलकुल हमारे लिए बलपरियोग कर रही है हम उसकी घोर निंदा करते हैं दूसरी तरह इनका ये कहना है कि आप रूड जाम करें हो सड़कों पे किसान है आने जाने वालों को परिशानिया हो रही है तो मैं कहना चाहता हूं सरकार Зे लगातार आपके केबिल अट मिनिस्टर कह रहे है लगातार उन से संपर्क में डायलोग के जरीए से बात चल लही है अगर किसानों के हित में ये बिल है तो किसान समय नहीं पा रहा किसानों के लिए किरे हैं कि उनकी आया दुगनी हो जाएगी किसान बहुत फ finely फूलेगा कहीं न के किसान को डर है वह बहुत परिशान है आप सरकार से अमडूत करते हैं कि आप इन तीनों कानुनों को जो किसान विरोधी कानून है इसको तद्काल पार्लेमेंट वोट की मिटिंग मिलाओ और इसको समाफ कर दे यह हमारी सरकार ते कहां यह निकाली गई और कहां पे इसको रोका गया हमारा जैसे हम तैसिल चोराय पे पहुचे वहीं उन्होंने बैरिकेटिंगर तवाफ पीए इसके हुआ कि देखे जो विपक्ष का काम है इमानदारी से अपना दाहित तुमी भारा है लेकिन पिलिस पिरसासन टंडे के जोर पर हमको धबकाने का काम कर रहा हमको खबर आजमकर से है जहां महिलाओं के साथ हो रहे दुर्बिवार वच्षुर्खानी के मामले में उत्तर प्रतिस सरकार के सक्त होने से पुलिस भी ऐसे अपरादियों को सलाकों के पीछे पहुचाने की महीम तेज़ कर दी है इस क्रम में महराजगंज कोतवाले चेतर के कलवर्या निवासी महिला की साथ अभधर वेभार वाच्षुर्खानी और मारपीट के साथ धंकी देने में वांसीत अभ्योक्त मनोज को गिरतार कर चेल भेज दिया महराजगंज की पुलिस से मीली जानकारी के अनुसार प्रभारे निर्ख्षक गजनन चोवे के नितिर्तों में उपन निर्ख्षक मैं हमराही करमचारी कंड के उपरोक्त मुकदमे की विवेचना के खरम में परसुरामपूर बजार पहुचे ही थे कि ग्यात हुआ की मां से मार पीट करने भी तुआमादा है वो उसके दर्वाजे पर मौच सुथ है मौके पर पहुंची पुलिस के सामने ही मनुच वादेने के गर के सामने खड़ा होकर लकार रहा था पुलिस वालों को देकर मूड कर भागने का प्रयास किया कि पूलिस दौरा एक बार की त राजपूर थाना चेतर के बैना गाउं में बीते रीपवाली को गाउं के दूपक्चों में पठाका चलाने को लेकर मारपीट हो गई थी। गाउं के कुछ सब्रांत लोगों ने थाने में सुला नामा करा दिया था। मंगलबार की साम राजपूर थाना चेतर के जैनपूर गाउं निवासी से लेंदर सिंग फाउजी अपनी बहन के ससुराल बैना गाउं आया था वही फुराने वाद विवाद को लेकर कहा सुनी होने लगी। धिरे धिरे वाद विवाद इतना बढ़ गया कि मारपीट होने ल उच गई पोईज ने घायलों को पेच सी राजपूर भिजवाया जहां पर डॉक्टर डेके सिंग ने घायलों को जिलास्पूताल के लिए रेफर कर दिया सुन्माते हैं अनुप कुमार एस पी कानपूर दियाद की बात जो घटना है वो बैना गाओं के सासाथ परोस में बैना गाओं के जहनपूर है उसे भी संबदीत है यहां का रहने वारा भानू परताब फुर्फस सीफू नाम का युवग जो था जिसकी उमर करीब 20 वरस है और इसने भी पेड किया है यह बैना गाओं में अपनी बहन की स इसनसी पिश्टर ले करके यह मौके पर गया इसके दौरा जो है दबंगई दिखाते हुए फायर किया गया जिसमें दूसरे पच्के तीन नों के लिए जो है चर्रे लगे है उन्हें पुलिस ने पहुंच करके मौके पहुंच करके सिस्थिती को कंट्रोल किया और जो गाय पान्चेल में स्वास्त सुधाएं देखकर लोहामनओा चुके लाईफ लाइफ लाइन अस्पताल में अब करोणा वयरस की जाँच हो सकेगी। मसीन को लगाने का उध्र स्थिया ही है ,कि अभी तक कई लोगों की जान आइ जान गई है जाच में जाए होने ऑज़्गे जो आव लाइफ राइन परिवर नहीं होंदे हो इस मसीन से एक दिन में सो जाच हो सकती है प्रति जाच रिपोर्ट एक घंडे के अंदर मरीज को मिल जाएगी इस मसीन के लग जाने से कंभीरी बीमारी से क्रसित मरीजों को काफी सहूलेत प्रतान होगी खास बात दिया है कि यह मसीन सिर्फ कोरोना की जाच नहीं बलकि कई गंभीरोगों की जाच कर सकती है जैसे डेंगू मलेरिया चिकनगूनिया आज लोगों की जाच के लिए यह मसीन लाइफ लाइफ लाइज अस्पताल में उपलब दे डाक्टर अनुप सिर्फ लाइज नहीं बलकि जनपत की किसी भी अस्पताल में भरती मरीज की जाच हो सकती है यह मसीन आजमगड के लिए है, समाज के लिए है, इंसानित के लिए है क्या कुछ का आईस बाबत, इलादिकारी, आजमगड और डाक्टर अनुप सिर्फ लियादव ने आपको बारी बारी से दोनों की बात सुनवाते है वहीं पर उन्होंने टेस्ट कराया, वहीं पर रह रह रहे हैं, बट आधार कार्ट की वज़े से हमारे जनपत अलॉट हो गया था, तो इसलिए 93 संक्या दिख रही थी, तो तीन का यहां से रिपोर्ट बेजा गया कि यह तीन हमारे जनपत के निवासी नहीं है, तो फिर वह इक पर चग करके उसको बात में हटाया गया, दूसरा, दो तरह की रिपोर्ट जाती है, एक जाती है रात के 12 बजे से अगले रात के 12 बजे तक, फिर एक जाती है शाम के 6 से अगले 6 बजे तक, तो उसमें कई बार کंफुशन हो जाता है, तो जो यह पेशन्ट दिखाए इसलिए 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 शुरू किया था तो आप वही इसको चालू करें कोई एक सिस्टम में लाइट मसीन का इनागरेशन हुआ है हमारे मानने डियम साब के हाथों से और इस मसीन से अब हम लोग इतरीके से इस्टन यूपी में सिर्फ डूसरे और राजंगर के पहले सेक् क्राइबेट को जोंकि कोड जिस तरीके से मामारी Brother पे फैलता जा रहा है बड़ी समस्यां जांच की उस्चित जांच और सबसे बड़ी पार्टन बार समय से जांच के रिपोर्ट की थी जो सबसे बड़ी कमी हमनों के सामने फेस कर रहे थे कि न्यूनतम समय भी हमें लग रहा था तो हमें लगबग 24 घंटे लग जा रहे थे प्रापर रिपोर्ट मिलने में कि हम वाकई पाश्ट्यू है निगेट्व जिससे सबसे बड़ी जो एक समस्चा आ रहे थी गंभीर मरीजों के इलाज में आ रहे थी पेसेंट कई बार कोविट निगेट्व रहता था लेकिन उसको रिफ्यूज हो जाता था कि वह कहीं कोविट पाश्चूद नहीं आप जानते हैं कि देश में लगबग 700 से जादा डॉक्टर और लगबग 4,000 से जादा उनके परिवार के सदस्य मृत हो चुके हैं इस बीमारी के सिकार उपर के तो हर व्यक्ति कहीं न कहीं से डरा से हमा इस प्रेज में काम कर रहा है और एक चार्ट मेडिकल फिल्ड में भी कभी कभी आ जाती थी खासकर गंभीर मरीजों को देखने के ब इसके लगबग 100 रिपोर्ट हम लोग एक दिन में कर सकते हैं और आटी पीसी आर के जो हैं एक ख्याल से 700 या 900 कितना मुझे एक्जाक्ली आइडिया नहीं है इसका आटी पीसी आर की रेट के कास्ट यह है यह आटी पीसी आर नहीं है यह टूनेट है और इसका इसका मुझे इसके बारे में मुझे नहीं आइडिया कि क्या चार्जेस हैं क्या उसके और मैं उचित वेक्ति नहीं होंगा क्योंकि मुझे वाकि इसके बारे में जानकारी है अध्य है सरकारी है स्थाल में नेत्मे दो तरीके कि होती है एक एक होती है डूब्लेक्स और एक होती है मल्टिपलेक्स तो डूब्लेक्स मसीन आपको सिर्फ COVID की एक एंटीजन को चेक करती है और उसके दो स्टेज होते हैं इसको दो बार में करना पड़ता है फर्स्ट टेप में वह एक आइडेंटिफाई करती है कि क्या ये जो वाइरस है यह patient coronavirus की family का है या नहीं पहली बात और दूसरी बात कि अगर यह coronavirus family तो coronavirus family यह बहुत broad family है और उसमें क्या यह COVID-19 है SARS-CoV-2 जिसका नाम है वैग्यानिक नाम तो second जो जांच होती है वो COVID-19 से related होती है तो उसको दो stage में करना पड़ता था पहले लेकिन जो यह machine है जो lifeline में इस् करती है इसलिए इसकी sensitivity और efficacy equivalent to RT-PCR है क्योंकि इसके true negative का मतलब कि patient true negative है वो COVID-19 है और अगर इसके true positive है तो इसका मतलब patient true positive है और वो COVID-19 positive है तो इस machine की authenticity RT-PCR के equivalent है इस machine से न सिर्फ हम COVID बलकि टुबर क्लोसिस देंगू चिंकुन गुनिया इसके बारे में भी जानकारी प्राप्ट कर सकते हैं टाइफायट की authentic report प्राप्ट कर सकते हैं और इतना ही नहीं बलकि machine से जो टुबर क्लोसिस के resistant bacteria है उन्हें कौन सी दवा काम कर सकती है हम इस machine से ये पता कर सकते हैं तमाम advanced जाचे जैसे कि HLA B27 और इससे related तमाम antigen जो connected issue decider से संब्धित होते हैं उनकी जाचे भी हम इस machine से करने में सच्छा में और ये सारी जाचे आजमगणे पहले उप्लग नहीं थी ये पूरे आजमगण के लिए पूरे जोन के लिए है ये humanity के लिए है ये समाज के लिए अंबेटकर नगर जिले के आलापूर तहसिल छेतर के विड़हर घाट से चत्रस्त होने के चलती आवागमन को रोग दिया गया है बता दियें कि वीते सुकुरवार की रातरी में सर्यू नदी पर बने सेद अंबेटकर नगर वसंतकबीर नकर जनपत को जोडने वाले सेद बिढ़हरा घाट बिढ़हर घाट पर किनारे का हिस्सा तूटने से हरकम मच गया आनन फानन में प्रसासन ने बैरिकेटिंग कर दोनों तरफ के वाहनों को रोग दिया है कियोल फैदल एवं दूपहिया वाहन को आने जाने के अनुमती दी गई है बेटे दिनों इस संबन में खबर भी प्रकासित की गई थी लेकिन अधिकारियों के कान में जो तक नहीं रहेंगी और आखिरकार पूल पर लगबग दो मीटर की परदी का गटा बन गया है विरित हो कि इस पूल से प्रतिदिन हजारों वानों का आवग बन होता है